पिछले दूनों सागर जुले के बंडा थाना अंतरगत एक लापता छात्रा की सिर्कटी लाश मिलने से गुत्ती को आकिरकार पुलिस ने सुझाने में सफलता हासिल कर ली है इस मामले में वारदात को अंजान देने वाले और कोई नहीं बलकी मतिका के तीन सगे भाई और चाचा बताया जा रहे हैं जिन्होंने चात्रा के प्रेंप्रसंग से नाराज होकर उसे सबख सिखाने के लिए पहले रेप किया और बाद में उसकी हत्या कर दी पुलिस ने आरोपियों को गिरफतार कर लिया है बंडा थाना अंतरगत पिशले दिनों कफशा आठवी की पैशा देने गई चात्रा के घर वापस नहीं लोटने से परिजन द्वारा इसकी गुमशूदगी की शिकायत पुलिस थाने में दर्च कराई गई थी बाद में एक खेट में छात्रा कासर कटाश्यव मिलने से संसनी के हालाक तनमित हो गए थे पुलिस द्वारा घर्टना की जाच करते हुए सागर एसपी द्वारा आरोपियों की पतसाजी पर दस हजार रुपए का इनाम खूशित किया गया था बहीं घर्टना के संदेही व्यक्ती से भी पूश्टाच की गई थी लेकिन घर्टना का खुलासा नहीं होने पर सागर आईजी ने इनाम की राशी बढ़ा कर 25,000 रुपए कर दी गई थी सागर एसपी आमित सांगी ने घर्टना का खुलासा करते हुए बताया की वारदात के बाद से मृतिका का एक भाई राम प्रसाद लापता था पर जनों द्वारा उसके बारे में जांकाई नहीं दी जा ले थी जिस पर संदे होने पर अन्य भाईयों और चाचा बंची लाल से पूश्ताच किये जाने पर उन्होंने चात्रा की हत्या करना स्वीकार कर लिया पुलिस ने आरोपियों के रक्त रंजिश कपड़े हत्या में प्रयोक्त हस्या सहित अन्य सामगरी बरामत कर ली रिश्टो को कलंकित करने वाली शर्मना घटना की शिकायत पुलिस को करने वाले चाचा बंचीलाल द्वारा गाउं के पटेल परिवार से जमीन विवाद बता कर गुम्रा करने का प्रयास किया गया था अब पुलिस शिकंजे में इनके साथ मतिका के मंजले भाई ब्रजेश और छोटे नाबालिक भाई को पुलिस ने हत्या बलातकार सहित अन्य धराओं में गरफतार कर लिया है जबकी फरार बड़े भाई राम प्रसाथ की तलाशी जारी है दुश्क्रत्य अवैस संबंधों की घटनाय रिपोर्ट हुई है और उसमें नियाले में प्रक्रण भी चले हैं कि सगे पिता या सगे भाई ने बेटी या बेहन के साथ इस तरह के प्रक्रण आते रहे हैं परन्तु जहां तीनों भाई इंवाल्व हों और चाचा इंवाल्व हों तो यह प्रक्रण दुड़लब शिड़ी में आएगा प्रक्रण भी तरह का अपतिजनक पोश्ट करता है उसके ग्रूप एड्मिन को आवश्य ग्रूप से आरूपी बनाए जाए ग्रूप एड्मिन यह सुनिशित कर लें कि कम से कब उनके जो मेंबर्स हैं उनको उस दनियत्तर होना दीए अधरवाई जैसे मेंबर्स को इमीज प्रक्रण भी तेरा तारिक को ग्राम बेल खेड़ी की एक नावालिक बाली का लापता हो गई थी जिसके गुमने की रिपोर्ट थाना बंडा में चवदा तारिक को उसके पिता की तरफ से दर्ज की गई थी और खोजबीन में इस लड़की का शरीर गाउं से कुछ दूर ज ऎसू के बाली की की तरी कम एव थी तरी प्रक्रण वे बाली की मीं दूरा वाली क का लाईं आर उरर मूर खोजबीर को अ झाल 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 झाल